तो आचके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका class 12 three-dimensional geometry बारे में तो यह three-dimensional geometry की practice seat है अगर आपने three-dimensional geometry के लिए जितने question मैं आपको दे रही हूं वह सारी question अगर आपने practice करने हैं तो बस आपका यह chapter प्रिपेर हो जाना है तो यह रहे ही कि सारे के सारे को सारे को प्रैक्टिस कर लोगे अगर एक बार तो आपके NCRT से सारे topics cover हो जाएंगे RS अगरवाद सारे topics cover हो जाएंगे और आपके board examination में three dimensional geometry आपके totally जो है वो आपके complete हो जाएगी आपको इससे करने की जरुएत नहीं है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज से चैनल को सस्क्राइब कर लेना वीडियो को लाइक कर नमल गुनना थांक्स पर वाचिंग लेते हैं नेक्स्ट वीडियो में